हलो आपरिवान तो आए देखते हैं कि beautiful clay pot बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए paraffin wax चाहिए या फिर आप soy wax ले सकते हैं wick चाहिए और obviously the clay pots so my dear viewers, my dear friends, इस वीडियो में मैं यह process शेर नहीं कर रही हूँ कैसे आपको अपने इन mini clay pots को ready करना है, कैसे इनको design करना है इसके लिए please आप description box में दी हुई link को click कीजिए और ये clay pot candle बनाने के लिए अपनी clay pots को design कीजिए मैंने यहाँ पे clay pots का size जो है वो mini रखा है आप इसका size अपनी सुविधा अनुसार कोई भी रख सकते हैं तो ये देखिए यहाँ पे कितना ये सुन्दर लग रहा है and easy to make design है और इसी तरीके से यहाँ पे oh my god you will see different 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 designs and styles तो आईए अब हम candle बनाने का process start करते हैं तो देखिए यहाँ पे जब ये सारे color आपके जो dry हो जाएंगे उसके बाद में फिर हम ये process start करेंगे आप सारी चीजें एक जगे खटी कर लीजिए candle wick चाहिए आपको इस तरह की stick चाहिए और अब मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ कि किस तरह से सबसे पहले आपको अपनी candle wick को इसके अंदर stick करना है तो यह देखें यहाँ पे मैंने just a little amount यानि की शायद one teaspoon या half teaspoon मैंने यहाँ पे wax को इसमें पोर किया है और यह हम little amount किसलिए पोर कर रहे हैं क्योंकि सबसे पहले हम इसके अंदर अपनी wick को stick करेंगे तो यह देखें अब हम इसको थोड़ा सा set होने के लिए रख देंगे और जब यह set हो जाएगा तब हम बागी की process करेंगे जैसे यह मैंने यहाँ पे पहले पोर कर दिया था इसमें stick कर दिया था तो अब देखें अंदर wax इसमें dry हो गया है सेट हो गया है अब हम इसके अंदर यह wax पोर कर देंगे तो यहाँ पे जो pouring wax का जो temperature है वो 70 degree है यह बात आप ध्यान रखिएगा अगर गाइस आप चाहते हैं कि आप इसको scented candle बनाना है तो आप इसमें aroma यूज़ कर सकते हैं दियान रखिएगा आप जो भी scent यूज़ करें वो oil based होना चाहिए because my client don't want scented candle तो मैं यहाँ पे scent यूज़ नहीं कर रही हूँ अब यह देखे इस तरह से आप अपनी wick को इसके अंदर fix कर दीजिए and this is very easy guys और आप wooden stick लेके इन wick को जो है इससे बांद दीजिए ताकि जब हम wax pour करेंगे तो wick जो है अंदर नहीं गिरेगी यह दिखिए इस तरीके से आपको wick को अंदर set कर देना है और उसे stick की सहयता से इस तरह से बांद देना है अब जब आपको यह लगेगी आपके wick अंदर अच्छे से set हो गई है तब हम इसके अंदर wax pour करेंगे so guys कई बार आप देखेंगे कि जब आप wax pour करते हैं तो इस तरह के आपको bubbles दिखाए देंगे इन bubbles से आपको घबरानी के बिल्कुल ज़रूत नहीं है इन bubbles को remove करने के दो easy process है सबसे पहरा तो यह है कि आप किसी तीखी चीज से किसी wooden stick से या किसी भी चीज से आप इस तरह से इन bubbles को remove कर दीजिए और second है कि जब आपका candle wax जो है यह set हो जाए तब आप hair dryer की मदद से गर्म हवा से भी इन bubbles को remove कर सकते हैं तो यह देखे अब हम बाकी के pots में भी इस तरह से wax को pour कर देंगे अब जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर bubbles ज़्यादा आ रहे हैं इसका मतलब यह है कि यहाँ जो wax का जो temperature है वो 70 degrees से और ज़्यादा down हो गया है but it doesn't matter guys हम बाद में इन bubbles को remove करी देंगे तो यह देखे सारे जब हम candles में सारे pots में जब हम wax को pour कर देंगे उसके बाद में फिर हम इने set होने के लिए रख देंगे better है कि आप इन्हें कम से कम overnight या फिर it takes almost about 24 hours to get set completely अब यहाँ पर आप इनको इस तरह से कुछ different color beads या stone से आप इनको decorate भी कर सकते हैं तो यह देखे कितनी सुंदर लग रही है मटकी guys और इस तरह से बनाईए और इस दिवाली इस तिवहार अपने मिलने वालों को अपने friends को अपनी family को यह gift कीजिए अपने घर को decorate कीजिए it looks amazingly beautiful guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो please इसे like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए और मेरे बागी के वीडियो देखना मत भूलिए बागाई